मसीह में सबको सलाम सलाम पाकिस्तान में आपका मेज़बान Sajid Ghouri. आप देख रहे हैं प्रोग्राम Karwa Sach Sajid Ghouri के साथ। नाज़रीन, आज बात करेंगे चर्च प्रॉपर्टी की, जो कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी शहर में है तो वो क्रिश्चियन कम्युनिटी की है। हाल ही Sahiwal के अंदर एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या हुआ कि चर्च प्रॉपर्टीज़ जो हैं, जिसमें प्रेस्बिटेरियन और ARP church की, पिछले दिनों एक ऐसा सानिहा हुआ कि फैसलाबाद के रिहायशी शेख ग़ुलाम रसूल ने मिशन हॉस्पिटल के एडमिनिस्ट्रेटर और ARP church के ओहदेदारान से मिली भगत से उस प्रॉपर्टी को औने पौने दामों में ख़रीद लिया और किसी को भी नहीं पता और उस प्रॉपर्टी को अपने नाम करवा लिया। जब वहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों को पता चलता है तो वो डीसी ऑफिस के बाहर जाकर एहतजाज करते हैं और उसको उस प्रॉपर्टी की जो मलकियत है वो चर्च प्रॉपर्टी की है। अगर आइन और कानून की बात करते हैं तो क्रिश्चियन कोई एक बंदा भी अगर जालसाजी से किसी भी प्रॉपर्टी को कोई बंदा अपने नाम करवा ले तो एक बंदा भी क्रिश्चियन उस प्रॉपर्टी को वागुज़ार करवा सकता है। नाज़रीन, Sahiwal से हमारे साथ एक विल्सन जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के जो है चेयरमैन भी हैं, हम उनसे पूछेंगे कि इस वक्त जो Sahiwal के अंदर एक और प्रॉपर्टी का जो जो प्रेस्बिटेरियन की प्रॉपर्टी है उसके ऊपर कागजात जाली बनवा कर उसके ऊपर कब्ज़ा करने की कोशिश की है, लेकिन उसको कानूनी तरीके से क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो लोग हैं उन्होंने केस वगैरह करवा कर उसको कब्ज़े से हटाने की कोशिश की जा रही है। इसके आगे क्या सूरत हाल है हम इनसे पूछेंगे। जी विल्सन साहब बताइएगा।
स्टेटस क्या है ये बताऊंगा, मगर मैं थोड़ा इस प्रॉपर्टी के बारे में आ, आ, सुनने वालों देखने वालों को ये बताना चाहता हूँ कि ये डीसी रोड पर वाक़ एक प्रॉपर्टी है, पाँच एकड़ सतारह मरले और छः ससाई, जो जिसको जाली पावर ऑफ अटार्नी के ज़रिए एक शख्स ने इसको बेच दिया और उस वक्त इसकी 2005 में जो मालियत थी और सतारह करोड़ साठ लाख में ये फ़रोख्त हुई और फैसलाबाद की पार्टी है जिसने इसको परचेज़ किया। इसके साथ ही जैसे ही हमको पता चला कि ये प्रॉपर्टी फ़रोख्त हो गई है तो हमने अदालतों का और डिपार्टमेंट का राब्ता किया, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स जिनमें रेवेन्यू डिपार्टमेंट सर फहरिस्त है। इसके साथ रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने अपने बंदों की इंक्वायरियाँ लगा दी कि ये कैसे हो गया कि चर्च के नाम की जगह हो और किसने सेल कर दी। उसमें पटवारी, रजिस्ट्रार और रजिस्ट्री मुहर्रिर, इन सबको पनिशमेंट मिली, कोई मुअत्तल हो गया, कोई नौकरी से गया। इसके साथ हमने अदालतों का रुख किया। मुख्तलिफ़ अदालतों में इनके मुकदमात जो हैं ये इस वक्त चल रहे थे कि इस वक्त भी supreme court registry branch Lahore में एक नज़रसानी की अपील ज़ेर समाअत थी, अपील ज़ेर समाअत थी कि इन लोगों ने फिर एक दफ़ा इस प्रॉपर्टी को, को ट्रांसफ़र करने की कोशिश की और हिबा के तौर पर ये दो रजिस्ट्रियाँ कर दी गई। इसके साथ ही मैं ये बताता चलूँ कि हम इस प्रॉपर्टी के मुतल्लिक जहाँ तक आ, आ, हमारा तल्लुक है, हम एक मसीही होते हुए इस प्रॉपर्टी के मामलात को हैंडल कर रहे हैं और अदालतों में इसको कर रहे हैं।
अच्छा, जिस तरह आप कह सकते हैं कि प्रेस्बिटेरियन की ये जगह है और किसी का कब्ज़ा भी नहीं है, तो क्या इसके ऊपर जो केस चल रहा है, क्या प्रेस्बिटेरियन की तरफ से कोई मॉडरेटर आगे नहीं आया जो आपके साथ इस कानूनी जंग में आपका साथ दे सके?
आ, जी, जहाँ तक आ, सवाल है इसके लीगल स्टेटस का, तो इस प्लाट पर अभी तक कब्जा किसी का नहीं है, खाली प्लाट पड़ा है। जिस वक्त से इसकी रजिस्ट्रियाँ हुई हैं, इसमें एक बहुत बड़ा बंगला और उसको गिरा कर इसमें दरख्त थे, उसको उनको उखाड़ कर इन्होंने कब्जा करने की कोशिश की और जब ये रजिस्टर करवाई गई, इस प्लाट बनाकर रजिस्ट्रियाँ करवाई गई और इन रजिस्ट्रियों के होने के बाद हमने अदालतों से रुजू किया। मुख्तलिफ अदालतों में इस वक्त स्टेटस है कि अभी तक टाइटल का फैसला नहीं हो सका। और अगर अदालत की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट में एक नज़र सानी की अपील हमने की है जो अभी लाहौर रजिस्ट्री में ज़ेर समाअत है और इसके बावजूद इन लोगों ने फिर कब्जा करने की और इसको ट्रांसफ़र करने की कोशिश की। समाजी सियासी सियासी शख्सियात की के कितना किरदार है उनका, वो हमारे साथ कंधे के साथ कंधा मिलाकर तो चल रहे हैं, मगर इसके साथ साथ मैं ये बताता चलूँ कि लोगों की कसीर तादाद जो है इस वक्त इस जगह को वागुज़ार कराने के लिए मैदान अमल में आ चुकी है। मुकदमा तो हम फेस कर रहे हैं और हम ही उनके ट्रायल में जा रहे हैं, मगर कोई भी शख्स इस पे अपनी रकम खर्च करने के लिए यार हम खुदा के घर की जंग लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे।
अभी बता रहे थे कि डीसीओ रोड पर जो वो जो फैसलाबाद के जो रहायशी शेख ग़ुलाम रसूल, उन्होंने जाली कागजात बनवा कर जो औने पौने दामों वो जो एआरपी चर्च की जो प्रॉपर्टी है उसको ख़रीद लिया था। तो उस वक्त 2005 की आप बात कर रहे हैं, 2005 में उसकी जो वैल्यू थी वो क्या थी और अब क्या वैल्यू है, और अभी क्या उसके ऊपर जो उसी बंदे का कब्ज़ा है कि यहाँ तो कानूनी तौर पर आपने कब्ज़ा छुड़वा ली है?
अगर एआरपी मिशन की जो सरबराह हैं उनकी बात जाए प्रॉपर्टी के मामले में वो आगे आए हों और कोई भी शख्स जो है वो अभी तक प्रॉपर्टी के मामले में ख़रीदने वालों को डिफेंड करने के लिए बहुत सारे लोग जो हैं इनके वो तैयार हैं और डिफेंड कर रहे हैं, मगर जो मामलात हैं कि इस फ्रंट पर आके इस मामले को फेस करें, वो कोई नहीं कर रहा। और प्रॉपर्टी, मज़ीद प्रॉपर्टियाँ उनकी नज़र में है कि उनको भी सेल कर दिया जाए। और मैं खुदावंद के घर की जंग लड़ते हुए मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन लोगों को का भी मुहासबा ज़रूरी है कि जो खुदा के घर के और इन अदारों को मटाने के दर पर है कि यहाँ से प्रॉपर्टी बेच दी, यहाँ पर से प्रॉपर्टी बेच दी और अपनी जेबों में पैसे डालकर चले जाते हैं। अभी तक एआरपी चर्च का जो
अच्छा, मैंने अभी आपसे जो क्वेश्चन किया था उसमें आपने ये बता दी है कि एडिशनल कमिश्नर जो Sahiwal हैं उन्होंने फौरी तौर पर ऑर्डर जारी किए हैं कि जो भी रजिस्ट्रियाँ जो इस वक्त हो चुकी हैं उसको जालसाजी के तौर पर जो की गई हैं उसको फौरी तौर पर ख़त्म किया जा रहा है और उसके ऊपर भी कानूनी कार्रवाई शुरू हो गई है। और वहाँ पर इस वक्त जो वो बंदे थे जिसमें आप पटवारी कह सकते हैं और दूसरे जो रजिस्ट्रार जो बंदे हैं उनके ख़िलाफ़ भी जो है इंक्वायरी शुरू हो गई है। तो ये मेरा ख्याल है कि एडिशनल कमिश्नर जो हैं आपके Sahiwal के, उन्होंने काफ़ी ये अच्छा इकदाम उठाया है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के सामने उन्होंने उनकी प्रॉपर्टी के ऊपर ही नज़रसानी कर ली है और ख़ुद से सामने आकर ये काम कर रहे हैं।
और जो बहार अफशा है वो भी चार कनाल की उन्होंने कोठी गिरा कर उसको प्लाट बना दिया गया। और इसके अलावा बाकी प्रॉपर्टियों पर भी उनकी नज़र है कि किस वक्त किसी का दाव लगे और इसको बेच दिया जाए। इसके साथ मैं ये बताता चलूँ कि हमारे साथ जो लोग काम कर रहे हैं वो वॉलंटरी काम कर रहे हैं, कोई आ, किसी से फंड नहीं ले रहा, किसी तंजीम से फंड नहीं ले रहा और किसी आ, भी अदारे से आ, वो सपोर्ट नहीं ले रहा। मगर इसके बावजूद खुदा ने जितना है वो इस पर लगाकर खुदा के घर की जगह को बचाने के लिए जिदोजहद कर रहे हैं। जी अगर बात की जाए आ, किसी तंजीम की या किसी और अदारे की या किसी समाजी शख्सियात की तरफ से या किसी अदारे या किसी के फ़ंड के हवाले से, तो किसी किस्म का फंड नहीं अभी तक कलेक्ट किया गया और ना ही किसी से मांगा है, ना किसी तंजीम ने पैसे लगाया। ये हम खुद मदद आप के तहत हम के घर की हुर्मत के लिए जो पहचान हमारा मसीहत का नाम है, उसकी जंग लड़ने के लिए हम अपनी मदद आप के तहत ही ये सारा अखराजात कर रहे हैं। और अभी तक खुदावंद के फजल से किसी तंजीम से हमने किसी एक रुपए के रवादार नहीं है। जी वाज़ेह करना चाहता हूँ कि इस वक्त जो हालात हैं इस लीग पर पहुँच चुके हैं कि लोग इंतहाई जो क्रिमिनल लोग हैं वो हमारी जान के पीछे हैं। क्योंकि मेरे अंकल जान चिराग साहब जो मेन मुदई थे इस मुकदमात में, उनको बुज़ुर्ग हैं और उनको हम घर बैठा दिया है। हम इसके लिए जिदोजहद कर रहे हैं क्योंकि वो किसी का जो फिजिकल वो सामना नहीं कर सकते, मगर हम खुदावंद का झंडा लेकर निकले हैं तो हम इन लोगों का भी मुहासबा करेंगे और इन मुकाबल भी खड़े, क्योंकि बाज़ जगह पर हमें थ्रेट और अगर खुदा ना हमारे हमें नुकसान पहुंचा तो ये लोग ही जिम्मेदार के ख़िलाफ़ हम ये जंग लड़ रहे हैं। बहुत शुक्रिया Sajid Ghouri साहब, Karwa Sach ऐसे ऐसे इंकशाफात करता है और आपने ये जुर्रत की कि Sahiwal की मेन लोकेशन पर चर्च प्रॉपर्टी का मामला जो है ये Sahiwal से हमें अपने प्रोग्राम में शामिल करके और उसको डिस्कस करें। मैं इंतहाई मशकूर और ममनून हूँ नेशनल टीवी का और Sajid Ghouri साहब आपका, और आप मुल्क की बका के लिए, कौम की बका के लिए और चर्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अब इस प्रोग्राम को जारी रखे हुए हैं। खुदावंद आपको बरकत दे।
और मेरा ख्याल है कि जिस तरह आप ये अच्छा काम कर रहे हैं क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए और क्रिश्चियन कम्युनिटी की आवाज़ उठा रहे हैं, तो अगर चर्च प्रॉपर्टीज़ जो हैं, जो किसी भी शहर में है पाकिस्तान में, अगर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर उठा लें तो कोई भी बंदा, कोई भी अहदेदारान, चाहे वो प्रेस्बिटेरियन, चर्च ऑफ पाकिस्तान या दूसरी किसी भी मिशन के बंदे जो हैं, अहदेदारान जो हैं, वो उस प्रॉपर्टी को नहीं बेच सकते। तो क्या फिर भी लोग बड़ी जुर्रत से चर्च प्रॉपर्टी के ऊपर कब्ज़ा भी कर लेते हैं और औने पौने दामों अंदर से ही बंदे निकाल कर उनको पैसे देकर उस प्रॉपर्टी को अपने नाम करवा लेते हैं। ये जुर्रत करने वाले लोग कब ख़त्म होंगे? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो प्रॉपर्टीज़ हैं, चर्च प्रॉपर्टीज़, वो हर क्रिश्चियन कम्युनिटी का उस पर हक है, क्योंकि वो उसको वागज़ार करवा सकते हैं। पिछले दिनों मैंने जो एक प्रोग्राम किया था कराची में, सलीम माइकल साहब जो एडवोकेट हैं सिंध हाई कोर्ट से, और मैंने जब प्रॉपर्टी की अगर बात की तो उन्होंने कहा कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, सुप्रीम कोर्ट के जो आर्डर आए हैं वहाँ पर ये लिखा है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी की कोई भी प्रॉपर्टी है, अगर हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी से एक भी बंदा, ताकि जो भी क्रिश्चियन कम्युनिटी हो, सिख कम्युनिटी हो या हिंदू कम्युनिटी हो, वहाँ की जगह के ऊपर कोई भी कब्ज़ा कर ले तो एक भी बंदा अपने जो कौम से निकल कर उसको वागज़ार करवा सकता है। और मेरा ख्याल है कि जिस तरह विल्सन रज़ा और वहाँ के जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो लोग हैं Sahiwal के अंदर, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि जी ख़ुद से अपनी प्रॉपर्टी को बचाने के लिए आगे बढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। तो जिस तरह ये जुर्रत दिखा रहे हैं, मेरा ख्याल है कि हमारी जो वहाँ की जो प्रेस्बिटेरियन की जो जगह है, अगर कोई भी वहाँ के जो अहदेदारान हैं वो इस बात के लिए इनसे मिलकर उस जो जगह है जहाँ पर कब्ज़ा किया जा रहा है उसको वागज़ार करवाना चाहिए, क्योंकि चर्च प्रॉपर्टी जो है हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी की प्रॉपर्टी है, किसी की जुर्रत नहीं कि वो उसके ऊपर कब्ज़ा कर सकें। मेरा ख्याल है हमें मिलकर अपनी कौम का साथ देना चाहिए। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।